Good morning everyone, welcome to civil service study. Practice set number 234 पर आ जाइए UPPCS के लिए। प्लेलिस्ट इसकी बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 234 तक पहुँच सकते हो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। इस टेस्ट में हम फोकस करने वाले हैं जनरल साइंस के प्रश्नों पर। तो प्रश्न क्रमांक संख्या एक पर आ जाइए। सर्पों की विष ग्रंथियाँ किसकी समांग होती हैं बताइए। मछलियों के विद्युत अंग के समान, रे मछलियों के दंत यानी दांतों के समान, स्तनधारियों की वसा ग्रंथियों के समान या कशेरुकी प्राणियों की लार ग्रंथियों के समान। सर्पों की विष ग्रंथियाँ किसकी समांग हैं? कशेरुकी प्राणियों की लार ग्रंथियों के समान, ऑप्शन नंबर डी। तो सर्पों की विष ग्रंथियाँ जो हैं कशेरुकी प्राणियों की लार ग्रंथियों के समांग होती हैं। सांप का विष वास्तव में उसकी लार का ही परिष्कृत रूप है। जो घटपर्णी है, जो घटपर्णी कीटभक्षी पौधा होता है, वो अपने निम्नलिखित भाग में से कौन से भाग से घट में रूपांतरित होता है बताइए। स्तंभ से, पत्ते से, अनुपर्ण से या फिर पर्णवृंत से। ये होता है देखिए पत्ते से, ऑप्शन नंबर बी। तो घटपर्णी जो है, घटपर्णी मांसाहारी कीटभक्षी पौधे होते हैं जो अल्प खनिज या अम्लीय मृदा में उगते हैं, ठीक है, जहाँ पर नाइट्रोजन की कमी होती है। अब ये नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए जो है कीटों का शिकार करते हैं, कीटों को अपना आहार बनाते हैं। इन पौधों की पत्तियों के जो पर्ण होते हैं, मतलब पत्ते होते हैं, वो फलक कलश या सुराही की भांति विकसित होते हैं, जिसमें पाचक एंजाइम पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। पौधे के किस भाग से हल्दी प्राप्त की जाती है? जड़ लगाकर इसको गलत मत कर देना, तने से प्राप्त की जाती है। तो पौधे के तने के भाग से हल्दी प्राप्त किया जाता है। हल्दी के पौधे का खाने लायक जो हिस्सा है वो प्रकंद है, जो एक अंतर्भौमिक रूपांतरित तने का प्रकार होता है। निम्नलिखित पादपों में से किसका संग्रहण अंग तना नहीं होता? गन्ने का तना होता है, अदरक का तना होता है, आलू का तना होता है, ये सब रूपांतरित तने हैं। लेकिन सलजम, गाजर, मूली, शकरकंद, ये सब रूपांतरित जड़ें हैं। डी हो जाएगा इसका आंसर। तो गन्ना, आलू, अदरक तने का रूपांतरण अर्थात इनका संग्रहण अंग तना है, जबकि शकरकंद का संग्रहण अंग जड़ है। यह मूलांकुर से विकसित होता है। जो फलीदार पौधे होते हैं, फलीदार पौधों की जड़ों में उपस्थित, ठीक है, पौधों में पाए जाने वाले नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु कौन से होते हैं? मृतोपजीवी नहीं होते, ये होते हैं सहजीवी, ऑप्शन नंबर सी। तो फलीदार पादपों की जड़ों में मौजूद गांठों में पाए जाने वाले विशेष जीवाणु राइजोबियम सहजीविता का जीवन यापन करते हैं। यहाँ एक और ये जीवाणु जो है नाइट्रोजन यौगिकरण द्वारा नाइट्रेट को, वायुमंडल की नाइट्रो नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदलकर पौधे को उपलब्ध कराते हैं। वहीं दूसरी ओर यह फलीदार पौधा इन्हें आवास तथा भोजन उपलब्ध कराता है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। मानव शरीर में जो विटामिन ए है कहाँ संचित होता है? वो वो होता है लिवर में, यकृत में। तो देखिए मानव शरीर में यकृत में जो है विटामिन ए काफ़ी मात्रा में संचित रहता है। विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल, जिसकी कमी से शरीर में रतौंधी हो जाती है और इस विटामिन को संक्रमण रोधी विटामिन भी कहा जाता है। इसका प्रमुख स्रोत है दूध, मक्खन, अंडा, मछली का तेल और गाजर। ठीक है, गाजर। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। किसके अवशोषण में विटामिन सी मदद करता है? किसके? आयरन के अवशोषण में, ऑप्शन नंबर ए। तो कैल्शियम एवं मैग्नीशियम के साथ विटामिन डी ग्रहण करने पर यह विटामिन कैल्शियम, मैग्नीशियम एवं अन्य खनिजों के अवशोषण में वृद्धि करता है। इसी तरह जो विटामिन सी है वो लोह अवशोषण में सहायक होता है। देखिए जितने भी विटामिन हैं उनका केमिकल नेम आपको पता होना चाहिए, बहुत पूछते हैं। निम्नलिखित विटामिनों में से कौन सा शरीर में भंडारित ही नहीं होता? कई बार बताया हुआ है प्रश्न। विटामिन सी जो है शरीर में भंडारित नहीं होता। तो देखिए विटामिन सी जल में विलय होता है, यह शीघ्र ही मूत्र के साथ उत्सर्जित होता है तथा हमारे शरीर में संचित नहीं रह सकता। ब्लड क्लॉटिंग के लिए कौन से विटामिन की आवश्यकता होती है? रुधिर के थक्के के लिए विटामिन के की आवश्यकता होती है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए जो ब्लड होता है, जो रुधिर होता है वो द्रव होता है। ठीक है, शरीर से बाहर निकलने पर वह कुछ मिनटों में जम जाता है, जिसे बोलते हैं थक्का। थक्का बन गया, अब आपका बहना रुधिर जो है वो रुक जाएगा। जिसका थक्का नहीं बनता उसको होती है हीमोफीलिया, जो एक जेनेटिक डिसीज़ है। देखिए रुधिर में जमने से, रुधिर के तीव्र जमने में कौन कौन से उत्तरदायी होते हैं वो पूछ लिए जाते हैं। ऊष्मा, थ्रोम्बिन, एड्रेनालिन, कैल्शियम क्लोराइड और vitamin K. Vitamin K. Question number दस पर आ जाइए। सूर्य की किरणों से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? सभी को पता होगा, विटामिन डी। तो विटामिन डी का मुख्य स्रोत है सूर्य का प्रकाश। वास्तव में सूर्य की किरणों के द्वारा विटामिन डी का निर्माण हमारी त्वचा कोशिकाओं द्वारा किया जाता है, जो कि यहाँ से निर्मित होकर रुधिर में मुक्त हो जाता है। इसके अलावा मक्खन, यकृत, अंडे की जर्दी, वृक्क इत्यादि से भी जो है यह मिलता है। विटामिन डी की कमी से बच्चों में होता है रिकेट्स और वयस्कों में होता है ऑस्टियोमलेशिया नामक बीमारी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किसका निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता है? हमारे शरीर में हार्मोन्स भी बनते हैं, एंजाइम भी बनते हैं, प्रोटीन भी, लेकिन विटामिन ए नहीं, बाहर से लेना पड़ेगा, गाजर खानी पड़ेगी या पत्तेदार सब्जियां। देखिए विटामिन मानव शरीर द्वारा संश्लेषित या निर्मित नहीं किए जा सकते। विटामिन के तथा विटामिन डी इसके अपवाद हैं।
क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन किसी स्वप्न को पर्याप्त अवधि तक याद रखने में मदद करता है? विटामिन ए नहीं है, डी नहीं है, सी नहीं है, इसका उत्तर है विटामिन बी सिक्स। तो देखिए, एक अध्ययन से इस बात के प्रमाण मिलते हैं कि विटामिन बी सिक्स, जिसका वैज्ञानिक नाम है, रासायनिक नाम है पायरिडॉक्सिन, का नियमित सेवन करने से सपने को, स्वप्न को मतलब अपने सपने आते हैं, उनको लंबे समय तक याद रखने में मदद मिलती है। क्वेश्चन नंबर तेरह पर चाहिए सेब का हृदय रोगियों के लिए विशेष महत्व है क्योंकि ये बड़े स्रोत होते हैं किसके? देखिए, पोटेशियम के होते हैं, फास्फोरस के नहीं होते तो एलिमिनेट हो जाएगा। फास्फोरस, मैग्नीशियम एलिमिनेट। पोटेशियम के होते हैं, सोडियम के नहीं होते तो ये कट जाएगा, तो पूरा ही कटेगा। पोटेशियम डी इसका आंसर हो जाएगा। तो सेब का हृदय रोगियों के लिए विशेष महत्व होता है। इसके सेवन से कुल कोलेस्ट्रॉल घटता है। सेब में पाया जाने वाला एंटीऑक्सीडेंट रक्त वाहिकाओं में पाए जाने वाले वसा से सुरक्षा प्रदान करता है। सेब में पर्याप्त खनिज तत्व पाए जाते हैं जिसमें पोटेशियम महत्वपूर्ण है, जो हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने और उच्च रक्तचाप को सामान्य बनाए रखता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन प्रोटीन को विकृत नहीं करता? प्रोटीन को विकृत कर सकती हैं ऊष्मा, प्रोटीन को विकृत कर सकती हैं अवरक्त किरणें, प्रोटीन को विकृत कर सकती हैं क्या एक्स किरणें, और प्रोटीन को विकृत कर सकती हैं क्या भारी धातु लवण? कौन नहीं कर सकता? देखिए, अवरक्त किरणें नहीं कर सकती। ऊष्मा प्रोटीन को विकृत कर सकती है, एक्स किरणें प्रोटीन को विकृत कर सकती हैं, भारी धातु लवण आदि प्रोटीन को विकृत कर सकते हैं, जबकि अवरक्त किरणें प्रोटीन को विकृत नहीं कर सकती। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. Question number fifteen पर आ जाइए। सामान्य क्रियाशील महिला के लिए प्रोटीन की उपर्युक्त उपयुक्त सॉरी दैनिक मात्रा कितनी है बताइए? कितना प्रोटीन चाहिए एक सामान्य क्रियाशील महिला को? यदि प्रेग्नेंट वुमेन है तो उसको ज़्यादा चाहिए होगा। देखिए, 45 ग्राम सामान्य क्रियाशील वुमेन के लिए काफ़ी है। ऑप्शन नंबर डी इसका उत्तर है। तो सामान्य क्रियाशील महिला के लिए प्रोटीन के उपयुक्त दैनिक मात्रा 45 से 46 ग्राम और वसा चाहिए उसको 20 ग्राम, कैल्शियम चाहिए उसको 400 मिलीग्राम और आयरन चाहिए उसको 30 मिलीग्राम। जबकि यदि महिला गर्भवती है और बच्चों को स्तनपान कराने वाली है तो इससे अधिक मात्रा में दैनिक आहार की आवश्यकता होती है। इससे अधिक का मतलब यहाँ 45 से 46 ग्राम से अधिक, ठीक है, वसा 20 ग्राम से अधिक चाहिए, कैल्शियम है वो आयरन जो है वो चालीस चार सौ मिलीग्राम और 30, मतलब कैल्शियम 400 और आयरन 30 मिलीग्राम से अधिक चाहिए। चलिए, तो जनरल साइंस के कुछ ये सामान्य से प्रश्न, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।